तो फ्रेंद्स वेलकम बैक तो मैं चानल कैसे हो आप सब आप सब आप सब बहुत अच्छे हो और फिर से मैं हाजिर हो गई हूँ और एक वीडियो लेके आप लोगे के साथ शेयर करना है इसलिए तो आज का वीडियो होगा एक स्कीन केर प्रोड़क्ट के बारे में उस प्रोड़क्ट के बारे में मैं आज आप लोगों को बताने वाली हूँ इन डीटेल्स में वह प्रोड़क्ट है यह वाली है आयूर का स्कीन टोनर यह प्रोड़क्ट कैसा है मेरे लिए कैसे वर्क करता इसका pricing क्या है कितना quantity मिलता है everything मैं इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगी तो अगर आप interested हो और इस product के बारे में आपको जाना है तो please मेरा video end तक देखे जाने से पहले एक request है आप सबसे कि अगर ये video आप लोग को पसंद आए और ये video थोड़ा सा भी अगर आप लोग के लिए helpful हो तो please इस video को like जरूर कर दीजिएगा और साथी साथ में मेरे channel को भी subscribe कर दीजिए आपके video screen के नीचे एक छोटा सा red color का subscribe बटन है उसे press कर दीजिए और जैसे ही आप उसे press करोगे उसके ठीक बगल में एक छोटा सा वैल आइकन भी दिखेगा उसे भी जरूर प्रेस करें ताकि मैं जब भी कोई new video upload करूँ आपके पास notification आजाए और मेरा video आप जल्दी से द आयूर skin toner जैसे कि हम लोगों को पता ही है कि हम लोग अगर अपने skin को healthy रपना चाहते हैं तो हम लोगों को 3 steps follow करना पड़ता है everyday और वो 3 steps है cleansing, toning and moisturising ये 3 steps हम लोगों को follow करना पड़ता है तो toner एक skin care product है हम लोगों को daily इसे use करना ही होता है everyday skin care routine में इसको हम लोग शामिल करते ही है तो इसलिए मुझे लगा क्यों ना मैं इस toner के बारे में एक अपना review share करूँ आप लोगों के साथ आयूर का skin toner ये जो skin toner है ये बहुती एक अच्छा toner है जो मेरे skin type में बहुत अच्छे से suit करता है और मैं जो आज ये product के बारे में आप लोगों को review दे रही हूँ क्योंकि मुझे लगा कि हाँ मैं इस product के बारे में एक honest review दे सकती हूँ क्योंकि ये product मैं साथों से use करी हूँ जबसे मैं cleansing, toning, moisturizing ये सब अपने skin के ऊपर शुरू की थी तबसे मैं यही toner यूज करी हूँ क्योंकि ये मेरा first toner है जो मैं अपने skin पे apply की थी और तब से लेके आज तक मैं यही toner यूज करी हूँ so believe me friends ये एक बहुत ही अच्छा toner है और इसे लगाते ही आपके skin में एक automatically glow आ जाता है मैं वो demo पार्ट में आप लोग को लगा के दिखाऊंगी अपलाई करके दिखाऊंगी आप तब देख सकोगे आयूर का skin toner का यह जो size है यह सबसे छोटा size है इसका quantity है 100 ml और इसका price है 50 जो पर आपको discount में मिलेगा यह 45 मुझे भी ऐसे ही मिला था 50 रूपीज इसका price है और यह discount में मिलता है 45 रूपीज जो की बहुती reasonable price है और इसका बड़ा size भी है मेरे पास वो है यह आप लोग देख सकते हो यह है इसका बड़ा size यह है 500 ml का और इसका quantity है 500 ml और इसका price है 150 रूपीज तो और इसके बीच में भी और एक size आता है medium size वो वो शायद 80 रूपीज उसका price है तो आप अगर चाहते हो कि आप पहले try करोगे तो आप छोटा size खरी सकते हो फिर उसके बाद अगर आप कि skin type को यह donor suit करता है तो आप फिर दुबाड़ा repurchase करोगे तब आप बड़ा size खरी सकते हो मैं भी हमेशा ऐसा ही करते हूँ कि मुझे अगर कोई नया product try करना होता है तो मैं सबसे पहले जाके चोटा size खरीती हूँ फिर अगर मेरे skin type को suit करता है तो मैं दुबाड़ा repurchase करते बड़ा size खरीद लेते हैं इसके packaging के बारे में इसका चोटा bottle कुछ इस तरह से दिखता है अप लोग देख रहे हो प्लास्टिक का bottle है इसका body पूरा plastic का है transparent है इसके उपर से सब कुछ दिखता है कि कितना product आप यूज कर रहे हो इसका color क्या है यह pink color का toner है यह transparent bottle है तो इसके उपर से यह दिख रहा है और इसका cap pink color का है इसके इसको ऐसे घुमा के खोलना पड़ता है और यहां पे एक छोटा सा hole है जहां से product निकलता है बहुती यह इसका जो छोटा bottle है यह बहुती girlish type का है और बहुती cute type का packaging और इसका जो बड़ा bottle है वो है यह कुछ sorry यह है इसका बड़ा bottle इसका packaging कुछ इस type का होता है यह white color का plastic bottle है इसका cap है white और pink color का और यहां पे प्रेस लिखा हुआ है जैसे ही आप इसे दबाओगे तो यह इसका यह open हो जाएगा और यहां से एक hole है यहां से product निकलता है कुछ इस तरह का packaging में आता है यह बड़ा वाला और यह भी हल्का सा transparent है देख सकते हो आप camera में भी आपको हल्का सा product दिख रहा है तो कुछ यू इस तरह का packaging में आता है आयूर का skin toner So friends, इस product का claiming क्या है मैं अभी मैं आपको बताऊंगी इसके पीछे में क्या लिखा है मैं वह पढ़के सोनाऊंगी यहां पर लिखा है Herbal skin toner with aloe vera for all skin types मतलब यह skin toner सब skin types के लिए है और आयूर skin toner is a herbal preparation which contains aloe vera, rose water and natural moisturizers Safeguard the skin against acne, atmospheric microbes and harsh effects of the sun rays, reduces the pore size, temporarily tightens the skin muscles which makes your skin feel refreshed and invigorated Ingredients मैं है Aqua, isopropanol, glycerine, aloe, aloe, barbadensis leaf extract I hope I am pronouncing it right Rose petals extract, mint pudina extract, allantoin, borax, menthol, methyl paraben, propyl paraben, color fragrance So, यह सब इसका ingredients है पर हम लोगों को पता है कि यह आयूर एक herbal company है पर फिर भी इसके product में, इसके product में paraben होता ही है तो आप जरूर यह product खरी सकते है और यूज भी कर सकते है इस product का अभी shelf life क्या है मैं वह आपको बताऊंगी इस product का shelf life है 3 years इसका यहां पर printed है क्योंकि manufacturing date 6-18 और use before 6-21 मतलब 18-21 तक है तीन साल तक इसका shelf life है तीन साल तक इसको आप use कर सकते हो जो कि बहुत ज्यादा है क्योंकि toner एक ऐसा skin care product है क्योंकि हम लोगों को करना परता ही है तो अगर daily हम लोग कोई चीज यूज करते हैं तो वह बहुत जल्दी ही खतम हो जाता है फिर भी इसका shelf life 3 years तक है तो बहुत ही अच्छा चीज है इस product के बारे में मैं अभी जो बताऊंगी वह है कि यह product concept skin type को suit करता है मेरे से अगर आप पूछोगे तो मैं बोलूँगी this toner is best for oily to combination skin और यह normal skin पर भी अच्छे से काम करता है पर I don't know how it will work for dry skin क्योंकि मुझे पता नहीं है मेरा खुद का भी dry skin नहीं है और यह product मेरी कुछ friends भी use करते हैं तो उनका भी dry skin है यह तो मैं नहीं बता पाऊंगी पर मुझे जितना तक पता है यह oily skin के लिए बहुत अच्छे से काम करता है और मेरा kind of sensitive skin है तो मेरे skin पर भी यह बहुत अच्छे से work करता है मैं बहुत satisfied रहती हूँ इसे लगाने से एक within kind of glow आ जाता है मैं उसे लगाखे आपको दिखाऊंगी demo part में according to me, यह toner एक बहुत अच्छा सा本当ettoneur है मेरे skin के लिए बहुत अच्छे से काम करता है मेरे skin के लिए यह oily to combination skin के लिए बहुत अच्छे से काम करता है और normal skin के लिए भी बहुत अच्छे से काम करता है मुझे पता है क्योंकि मेरी बहुत सारी फ्रेंज है वो लोग भी यह इस टोनर को यूज करती है तो अगर मेरे से पूछोगे तो मुझे यह टोनर बहुत पसंद है और अगर आप चाहो तो एक बार इसे ट्राइ करके देखें मुझे यह टोनर इतना पसंद है कि मुझे लगा इस प्रोड़क्त के लिए एक रिव्यू तो बनता ही है और जब मैं आप लोगों के साथ सब कुछ शेय करना स्टार्ट की हूँ तो मुझे लगा मेरा इस प्रोड़क्त के बारे में जो रिव्यू है वो भी आप लोग के साथ शेयर करना चाहिए अगर आप चाहते हो तो यह प्रोड़क्त को एक बार खरीद के देखिए फर्स टाइम आप छोटा साइस खरीदे ज्यादा प्राइस भी नहीं है उनली 45 रूपीज इसका प्राइस है तो वो छोटा साइस खरीद के आप लोग ट्राइ कर सकते हो अगर आ प्राइसिंग क्या है इसका क्वांटिटी क्या है यह क्लेम क्या करता है यह प्रोड़क्त कैसा है कौन से स्कीन साइप के ऊपर यह प्रोड़क्त सूट करता है और मुझे अभी नहीं लगता है कि कुछ बचा है इस प्रोड़क्त के बारे में आप लोगों को बताने के कि यह प्रोड़क्ट असल में कैसे वॉर्क करता है सो चलिए डेमो देख लेके कॉटन ली हो आप दोनों तरीके से यूज़ कर सकते हो यह कॉटन से भी अपलाई कर सकते हो या आप डायरेक्ली भी थोड़ा सा हाथ में लेकी पूरे फेस में डैप कर सकते हो तो मैं दोनों तरीके से आपको दिखाऊंगी पहले मैं कॉटन से दिखा देती हूँ फ्रोडासा कॉटन लीजिए और मैं इसी से यूज़ कर रहे हूँ क्योंकि मैं प्रेजेंट ली यही बाटन यूज़ कर रहे हूँ वो पुड़ा सील्ड था मैं आपको दिखाने के लिए यहां पे खोड़ी थी तो मैं यही उसकर रहे हूँ खोड़ा सा प्रोड़क्ट लूँगी मैं कॉटन में इसना सा अभी मैं अभी फेस पे लगाऊंगी आप लोग देख सकते हो और यह जो आपका ओपन पोर्स है उसको भी सच में थोड़ा सा मिनिमाइड कर देता है आप इसे डेली लगाओगे तो इसका रेजल्ट आपको समझ में आ जाएगा आप इस तरह से कॉटन से भी लगा सकते हो अभी मैं इस साइड में दूसरे तरीके स दिखाती हूँ कि आप इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं यह थोड़ा सा प्रॉड़क्ट आप ऐसे हाथ में लीजिए अभी इस तरह से डैप कर लीजिए तो थोड़ा से बच गया ज्यादा हो गया मैं ले ली थी तो मैं पूरे फेस पे लगानी हूँ यह मुझे टोनर बहुत पसंद है और इसे लगाने से आपको इतना रिफ्रेश फिल हो जाएगा ना मैं क्या बोलू मतलब आपको इतना अच्छा लगेगा थंड़ा थंड़ा और बहुत ही रिफ्रेशिंग है यह टोनर आप लोग एक बर ट्राइ करके इसे जरूर देखिए आपको जरूर पसंद आएगा तो आप देख सकते हो मेरे स्कीन में कितना मेरा स्कीन बहुत ग्लो कर रहा है और जैसे यह टोनर आपके स्कीन पे अब्सॉर्ब हो जाएगा और भी अच्छे से ग्लो करेगा जैसे लगेगा कि आप कुछ अलग से लगाए हो पर यह टोनर का ही रेजल्ट है यह बह अगर आप लोगों को सच में पसंद आए और आप लोगों के लिए जरा सा वी हैलफुल रहे तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा by pressing the like button और उसके साथ मेरी चैनल को भी प्रेस्सक्राइब कर दीजिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और अगर आप मेरी चैनल सब्सक्राइब करते हो तो इट रेली मिन्स अलॉट टो मी प्लीज मेरी चैनल सब्सक्राइब कर देजी यह मेरा रिक्वेस्ट है आप सबसे और अगर आप चाते हो तो इस वीडियो को आप लोग कर सकते हो अपने फ्रेंज और फैमिली के साथ शे आवलेड़ ज झारा बलेड़ेदा